देखिए, जो मुद्दे उठ रहे हैं, आपने देखा होगा पहले चरण के मतदान के पहले हम लोगों ने विकास, राष्ट्रीय सुरक्षा और गरीब कल्याणकारी योजनाओं को फोकस करते हुए अपनी बात को देश की जनता के सामने रखा। इसी दौरान कांग्रेस का घोषणा पत्र न्याय पत्र के रूप में आया। मुझे तो बड़ी हँसी आती है इनके घोषणा पत्र को देख करके। ये कांग्रेस का न्याय पत्र हो सकता है, लेकिन देश के लिए अन्याय पत्र है। भारत की एकता, अखंडता और संप्रभुता के लिए अन्याय पत्र है। उसमें उन्होंने इस बात का उल्लेख किया है, जो खतरनाक प्रवृत्ति, जो चीजें रखी गई, जिन मुद्दों पर हमने इससे पहले बात की थी, उनके अतिरिक्त जिन मुद्दों पर उन्होंने जो बातें कही हैं कि अल्पसंख्यक समुदाय की रुचि के अनुसार खानपान की स्वतंत्रता दी जाएगी और व्यक्तिगत कानून को भी लागू करने के लिए कांग्रेस पहल करेगी। देखिए, दो चीजें आई हैं। एक, क्या अल्पसंख्यक समुदाय से जुड़े हुए लोगों का खान पान शेष अन्य समाज से इतर है क्या? और वह इतर कौन सा खान पान है जो उनकी पसंदीदा है लेकिन बहुसंख्यक समाज उसको पसंद नहीं करता है? तो मुझे लगता है बहुसंख्यक समाज इस देश का हिंदू गौमांस से पूरी तरह परहेज करता है और वह उसके लिए मुझे लगता है कि गाय उसके लिए माँ के समान है। और कांग्रेस आज मुसलमानों को ये छूट देने का कुत्सित प्रयास कर रही है कि यानी इसका मतलब वह गौकशी करने की छूट देगी, यह कोई भी भारतीय स्वीकार नहीं करेगा। एक जो व्यक्तिगत खानपान की बात कांग्रेस ने कही है, ये इंडी गठबंधन का जो घोषणा पत्र कांग्रेस के द्वारा निकाला गया है, हम पूछना चाहते हैं गठबंधन से जुड़े हुए अन्य दलों से, क्या वे भी कांग्रेस की इस मंशा से के साथ साथ हैं क्या? और हैं तो उनका मौन इस बात को साबित करता है कि वे इसके साथ में हैं, नहीं है तो उनको अपनी सफाई देशवासियों के सामने देनी चाहिए। दूसरी बात, व्यक्तिगत कानून की, तीन तलाक की कुप्रथा को मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने हमेशा के लिए समाप्त किया।
क्या कांग्रेस व्यक्तिगत कानून लागू करके सरिया कानून देश के अंदर लागू करना चाहती है क्या? देश में तालिबानी व्यवस्था लागू करना चाहती है क्या? क्या कांग्रेस फिर से तीन तलाक की कुप्रथा को देश के अंदर प्रारंभ करेगी क्या? यानी कांग्रेस का यह घोषणा पत्र देश के खिलाफ एक अन्याय पत्र है, देश के साथ एक धोखा है और इससे पूरे देशवासियों को सतर्क होना चाहिए कि अभी सत्ता से कोसों दूर हैं, लेकिन देश के लिए और देश की जनता के प्रति इनका क्या रवैया है, ये यूपीए गवर्नमेंट के दौरान भी हम देख चुके हैं और आज जब सत्ता से कोसों दूर हैं तब भी वे लोग उसी मंशा के साथ कार्य कर रहे हैं। मुझे लगता है कि पाँच चरणों के अगले चुनावों के लिए हमें कांग्रेस के इस घोषणा पत्र को ध्यान में रख करके अपना निर्णय जरूर करना चाहिए।
तो हम कह सकते हैं कि बहुसंख्यक समाज की भावनाओं को नजरअंदाज करके कुछ एक वर्ग विशेष को खुश करने के लिए इस तरह की बात की जा।
ये धोखा है, देश की आस्था के साथ खिलवाड़ है, इसको कोई भी भारतवासी स्वीकार नहीं करेगा।